नवस्ते फ्रेंड्स हीमा के साथ आप और आप के साथ हीमा में आपका सरसजिल से स्वागत है और आज बनाते हैं बच्चों के लिए कुछ खास जैसे ये आम का सीजन है और इस सीजन में हमको आम अच्छा से मिलते हैं तो हम आम का बनाएंगे जूस वो तो सबी को आता है लेकिन उसमें डालेंगे दूद दूद डालने से वो बहुती टेस्टी बनेगा और बच्चे उससे गलास भर भर के पिंगे और उससे पहले छोटा सगीर सुख में हरी साथी न दुख में कोई बोल रा लेके प्रभू का ला तो यह रिसे भी अभी हम स्टार्ट करते हैं आम बाजार से लाएं हुए हैं अच्छे से दोकर रखे हुए हैं दोने के बाद उसको अच्छे से पोच रहा है और उसको थोड़े देर अलग से रख प्रेटर भाद में उसके उसे अंदर से जो मतलब उसको निकलना है तो जहां में हमको ग्राइंड करना है उसमें फिर दूध शक्कर और थोड़े एक पिंच नमक डालना है और फिर उसके बाद उसमें हमको दूध डाल चली देर थंड़ा होने के लिए रखना है और उसका पछेये जल्द उपयण करना है बद्चे थो पिए बनाते है चलिए सटर करतें देखिये यह यह का इस तरह से आंको पल्प निकाल के लिए मिंकाल रखना है ऌको से मिक्सीमें इस तरह से पूरा पूरी मेंगो का निकलना है और दूद डालना है इसमें शक्कर डालनी है नमक डालना है इस तरह सेप्मिन में निकाल लेती है इसको भी 2 मिन टाइम लगेंगा ओके अब यह पुल्प निकल चुका है अब इसमें हम डालेंगे दूद मलाई वाला डाले तो भी चलेगा और मतलब जो रोज का रेगल हो रही ता वह भी चलेगा उसके पहलेंगे शुगर है इस पल्प के हिसाप से और मेंगो जितना मिठा रहेंगा उसके हिसाप से आप उसमें एकदम से सुपर साब मेंगो जूशत तैयर यह अब नमक एकदम बिल्कुल एक-पिंच दूनिक हम थोड़ा झाले के हिस तरह से ग्राइन हो चुका है रहें पार मेंगो जूशत निगर आहले जिर्लास में या इस तरह से सब करके अपने प्यारे प्यारे बच्चों को पिरा सकते हैं मस देखें देखें इतना सुन्दर सा प्यारा कर जूस बढ़ करें जूस इक्तम देखें देखें एकदम सुन्दर जूस रेडी है ये जूस हम फ्रीज में थोड़े दिर के लिए रखेंगे ताकि वो थंड़ा पिने में एकदम स्वाधिष्टे लगे और बच्चे इसे पी करें एकदम बनेंगे एकदम दुरुस्त क्योंकि मैंगो हर साल में मतलब एक की बार लेता दुखकाले में बाद में तो साल बर नहीं रहता इसलिए मैंगो कजूस दिल भर की पीजिए और कुछ दाइए राहों में अन्से मुलाकात हो गई राहों में उन्स हो गई जिसे बात से डरते थे वही बात हो गई सुन्दर सा जूस तयार है और आप पी सकते हैं ओके बाई